Hello friends, welcome to English Learning. तो दोस्तों आज का वर्ड है नोटोरियस। यह हो सकता है आपने सुना होगा और बोला भी होगा कई बार, N O T O R I O U S. ठीक है गाइज, तो नोटोरियस वर्ड के बारे में आपको पूरा मैं इसका मतलब समझाऊंगा, Meaning समझाऊंगा, synonyms बताऊंगा, एंटोनिम्स बताऊंगा and at last I will tell you how to use in your sentences. क्योंकि वर्ड पावर बढ़ाना तो अच्छी बात है ही, लेकिन उस वर्ड को, एक पर्टिकुलर वर्ड को आप अपने सेंटेंस में कैसे यूज़ कर सकते हो जिससे कि आपका अच्छा इंप्रेशन जमे दूसरों पर। ठीक है, तो आप लास्ट तक वीडियो देखो, कहीं पे भी स्किप ना करो। और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक वाले बटन को हिट जरूर करिए। तो आइए देखते हैं N O T O R I O U S, notorious. ठीक है, इसका मैंने हिंदी में लिख रखा है प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण नोटोरियस। ठीक है, एज एन एडजेक्टिव इसको यूज़ करते हैं, यानी कि नाउन में कुछ ना कुछ मॉडिफाई करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इसका मतलब होता है हिंदी में देखें तो कुख्यात, बदनाम, कुप्रसिद्ध, या फिर English में देखें तो फेमस फॉर समथिंग बैड, यानी कि प्रसिद्ध तो है लेकिन किसी ख़राब चीज़ के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, और इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। It describes people, places, things that are famous for a bad reason. कोई जगह, व्यक्ति या चीज़ किसी ख़राब वजह से प्रसिद्ध होना, कि मतलब वो इतना गंदा काम होता है इसलिए उसको सब जानते हैं। और हम देखें इसको तो ओरिजिन, ओरिजिन है इसका लैटिन वर्ड नोटस। नोटस का मतलब जानना होता है, इससे इसका ओरिजिन है, इससे निकला हुआ है। ठीक है गाइज, तो गाइज क्या मतलब हुआ नोटोरियस क्या, कि मतलब कोई भी अगर कोई प्रसिद्ध तो है लेकिन अच्छी वजह से नहीं, अच्छे रीजन की वजह से नहीं, ख़राब वजह से वो प्रसिद्ध है, सब लोग उसे जानते हैं। ठीक है, और ये किससे निकला है, नोटस, लैटिन से। ठीक है, आइए इसके synonyms देखते हैं। synonyms इसके कुछ इस तरीके से होंगे, इल फेम्ड, इनफेमस या डिसरेप्यूटेबल, मतलब इसकी कोई रेपुटेशन नहीं है, डिसरेप्यूटेबल। एंटोनिम्स क्या क्या होंगे इसके, एंटोनिम्स इसके हो सकते हैं फेमस, रेपुटेबल, पॉपुलर, प्रसिद्ध। ठीक है, आइए इसको देखते हैं, सेंटेंस में यूज़ करके देखते हैं। सेंटेंस में आप किस तरीके से इस वर्ड को यूज़ कर सकते हैं, नोटोरियस को। This area is notorious for crime and violence. यह क्षेत्र अपराध और हिंसा के लिए कुख्यात है। कोई कोई एरिया होता है ना जहाँ पे थोड़ी सी बात पे लड़ाई झगड़ा हो गया या लूटपाट ज़्यादा होती रहती तो वो फेमस हो जाता है। So this area is notorious for crime and violence. Let's see one more sentence. She is notorious for her wild behaviour. कोई कोई आदमी कभी कोई बहुत ज़्यादा कुप्रसिद्ध या कुख्यात हो जाता है, यार उसका बड़ा गंदा हिसाब है भाई, तो वह अपनी जंगली व्यवहार के लिए कुख्यात है। मतलब छोटा सा कुछ बात करो तुरंत लड़ने पर उतारू हो जाती है। तो she is notorious for her wild behaviour, जंगली व्यवहार। तो होपफुली गाइस आपको वीडियो पसंद आया होगा और वर्ड समझ में आ गया होगा और कैसे यूज़ कर सकते हैं ये भी समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.